हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है फॉल गाय के अंदर एक error आता होगा, the application was unable to start correctly zero X C double zero double zero one four two, इस तरह का error आता है। तो इसको कैसे fix करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपके केस में भी जब कभी भी कोई गेम आप ओपन करने की कोशिश करते हैं यानी तो कोई सॉफ्टवेयर आप ओपन करने की कोशिश करते हैं तो इस तरह से आपके केस में भी ये error आता होगा। इस तरह का error आपके केस में भी आता होगा, चाहे किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर error आता हो, चाहे कोई भी गेम के error आता हो, इस तरह का error आता है तो इसको कैसे fix करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसको fix करने के लिए बहुत सा तरीका है, उनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूँ कैसे आपको fix करना है। आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आपके केस में डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करके आप यहाँ पे सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से कहीं से भी क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद यदि आपके केस में भी इस तरह से दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको लार्ज आइकन सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा रीजनल, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेकेंड ऑप्शन दिख जाएगा language of non Unicode program. इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे चेंज सिस्टम लोकेशन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करके आपके केस में जो भी लोकल है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है, ये बहुत जरूरी है। आपके केस में जो भी लोकेशन यानी आपके हिसाब से जो भी यहाँ पे लोकल लोकेशन पड़ता है उसको आपको सेट कर लेना है, जरूर आप यहाँ से सेट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस विंडो को यहाँ से आप क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने के बाद अब आप एक बार सिस्टम को रीस्टार्ट करके चेक कर लीजिएगा, आपके केस में जो ये प्रॉब्लम आ रहा था यह प्रॉब्लम fix हो गया होगा। मान लीजिए फिर भी प्रॉब्लम fix नहीं होता है तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सीएमडी टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा कमांड प्रॉम्प्ट, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद वहां पे आपको दो कमांड दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आप पहला वाला कमांड कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आके इस कमांड को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद एडिट के ऊपर जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पेस्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करके इस कमांड को पेस्ट कर दीजिएगा। यानी तो इसको पेस्ट करने के लिए दूसरा तरीका भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। शॉर्टकट तरीका यह है कि आपको क्या करना है, माउस का कर्सर यहाँ पे आपको रखना है। इसके बाद माउस का राइट बटन प्रेस कीजिएगा तो भी इस तरह से कमांड पेस्ट हो जाएगा। दोनों तरीके में से किसी एक तरीके से इस कमांड को आप पेस्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर करके इस कमांड को रन कर देना है। रन होने के बाद ये कमांड रन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज करके सिस्टम को रीस्टार्ट कर दीजिएगा। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम आ रहा था ये प्रॉब्लम fix हो जाएगा। अब मान लीजिए फिर भी प्रॉब्लम fix नहीं होता है तो आपको क्या करना है, फिर से सीएमडी को एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ओपन कर लेना है।
इसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद वहाँ पे आपको सेकंड कमांड दिख जाएगा, उस कमांड को आप कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आके ये कमांड पेस्ट कर दीजिएगा। इस तरह से कमांड पेस्ट कर दीजिएगा, यानी यही कमांड आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। इसके बाद यहाँ पे भी आपको इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद आपको क्या करना है, ये कमांड रन हो जाएगा। रन होने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर दीजिएगा। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम आ रहा था ये प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। अगर फिर भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो आपको क्या करना है, ग्राफिक कार्ड का ड्राइवर आपको अपडेट कर देना है। आपके केस में जो भी ग्राफिक कार्ड का ड्राइवर होगा यहाँ से आप अपडेट कर लीजिएगा। जैसे एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ, यदि आपके केस में एनवीडिया का होगा तो यहाँ से क्लिक करके आप मॉडल नंबर सेलेक्ट करके इसके बाद यहाँ पे आप सर्च पे क्लिक करके जो भी लेटेस्ट ड्राइवर होगा उसको आप अपडेट कर लीजिएगा। उसके बाद रीस्टार्ट करके चेक कर लीजिएगा, आपके केस में जो प्रॉब्लम होगा ये प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। मान लीजिए फिर भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता तो आपको क्या करना है, latest version Visual C plus plus आपको इंस्टॉल करना है। यहाँ पे आपको विजुअल सी प्लस प्लस डाउनलोड कर लीजिएगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको दिख जाएगा Visual C plus plus two thousand fifteen to two thousand twenty two, यहाँ से 64 बिट और 32 बिट दोनों डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। ऐसे ही आपको क्या करना है, डायरेक्ट एक्स यहाँ से आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। Latest version direct X install कर लीजिएगा। ऐसे ही डॉट नेट आपको यहाँ पे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है, डॉट नेट भी इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद अब आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था यह प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। अगर फिर भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता तो आपको क्या करना है, आपके केस में जिस भी गेम या जिस भी application या जिस भी सॉफ्टवेयर के अंदर यह प्रॉब्लम आ रहा है उसको आप यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा। जैसे आपको एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ, मान लीजिए स्ट्रीम के अंदर प्रॉब्लम आ रहा है या कोई भी गेम हो गया, कोई भी सॉफ्टवेयर हो गया, तो उसको आपको सर्च कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आप राइट क्लिक कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा ओपन फाइल लोकेशन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप राइट क्लिक कीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा ओपन फाइल लोकेशन, इसके ऊपर चले जाइएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इसका ईएक्सी दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रॉपर्टी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा कंप्लीबिलिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन कंप्लीबिलिटी ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्राई, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, टेक्स्ट the programme, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से आपके केस में जो भी application होगा वो ओपन हो जाएगा। यदि नहीं ओपन होता है तो यहाँ पे उसको ट्रबल शूट कर देगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको यस के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से रिजॉल्व इशू करना शुरू कर देगा। जो भी प्रॉब्लम होगा उसको फिक्स कर देगा। इसके बाद इस तरह से यहाँ पे फिक्सेस लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब मान लीजिए फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। अलग अलग मोड में आप सेलेक्ट करके चेक कर लीजिएगा आपके केस में किस मोड पे ओपन होता है। यहाँ पे विंडो सेवन एट करके देख लीजिएगा, नहीं होता है तो इसे लोअर वर्जन आप करके ट्राई कर सकते हैं। इसी तरह आपको क्या करना है, यहाँ पे run this program as administrator, इसको भी आप टिक मार्क करके यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करके दोबारा चेक कीजिएगा। आपके केस में यह प्रॉब्लम था, यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से ये मेथड भी आपको ट्राई कर लेना है। आपके केस में जो इशू था ये इशू सॉल्व हो जाएगा। अब मान लीजिए फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सीएमडी टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा कमांड प्रॉम्प्ट, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं जैसा टाइप कर रहा हूँ एग्जैक्ट वैसा ही आपको टाइप करना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है एस एफ सी, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फॉरवर्ड स्लैश टाइप करना है। इसके बाद आपको टाइप कर देना है स्कैन नाउ, इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। जैसा मैंने टाइप किया एग्जैक्ट वैसा ही आपको टाइप कर लेना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से कमांड रन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने तक आपको वेट करना है।
हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आके ये कर्सर रुक जाएगा। अब आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको टाइप करना है, जैसा मैं टाइप करूंगा एग्जैक्ट वैसे ही आपको टाइप करना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है सी एच के डी एस के, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है सी कॉलन, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद एफ, इसके बाद फिर से आपको स्पेस देना है, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद आर, इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। यानी C H K D S K space C colon space forward slash F space forward slash R, इस तरह से आपको टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। लेकिन एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, यदि आपके केस में विंडो सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल है तो यहाँ पे सी टाइप कीजिएगा। यदि आपके केस में विंडो डी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल होगा तो यहाँ पे डी टाइप कीजिएगा, ई के अंदर होगा तो ई टाइप कीजिएगा। तो इस चीज का आप यहाँ पे ध्यान रख लीजिएगा। इसके बाद इस तरह से विंडो ओपन होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वाई टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से कमांड रन हो जाएगा और यहाँ पे आके ये कर्सर रुक जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को जरूर रीस्टार्ट कर देना है। सिस्टम को आप जरूर रीस्टार्ट कीजिएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आपके केस में भी इस तरह से ऑप्शन दिखता है, तो आप इसको स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे आपको स्किप नहीं करना है, इसको आपको चेक डिस्क कंप्लीट होने देना है, इसको स्किप मत कीजिएगा। तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम fix हो गया होगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.